देखिए तो इसमें यार ये जो है Archimedes law, buoyant force, buoyant force, ये अपने में ही एक बड़ा टॉपिक है। आपके यहाँ तो हाफ पेज का टॉपिक है, तो बिल्कुल बेसिक ही हम डिस्कस करेंगे, ज़्यादा नहीं डिस्कस कर पाएंगे, बट ये एक लंबा चौड़ा खुद से एक लंबा चैप्टर है, है ना। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बहुत ही सिंपल है। इसका मतलब ये है कि कोई भी चीज़ अगर आप फ्लूइड में डालेंगे तो जो फ्लूइड है वो नीचे से फोर्स लगाता है, उसको ऊपर की तरफ फोर्स लगाता है। नहीं समझ में आया? I am sorry,
The fall slower.
I am sorry,
Like the object falls slower.
नहीं मैडम, मैं कुछ और बात कर रहा हूँ। एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट कर लीजिए, घर पे जाके छोटा सा एक्सपेरिमेंट कर लीजिए। बाथरूम में बाल्टी में मग जो है, मग, मग जो है, तो ये पानी है, मग को नीचे पुश करने की कोशिश कीजिए। मेरी बात नहीं समझ आई? बात समझ आ गई? आपने बाल्टी ली, मग लिया, आपने प्लास्टिक का मग लिया, ऊपर से जी इट डजेंट गो डाउन, जी जी, वो वही समझते हैं। तो आपने मग लिया जैन साहब, और बाल्टी में आप उसको नीचे पुश करने की कोशिश कर रहे हैं। अब वो जाने की, वो नहीं जाना चाहता। मिस्टर जानी क्यों?
Because the water is pushing it up
ji
and we are pushing the mud down.
जी, ये आप फोर्स लगा रहे हैं और जो मग है वो आप पे Buoyant Force लगा रहा है। Buoyant Force मतलब वो आपको ऊपर की तरफ पुश कर रहा है, वो नीचे नहीं जाना चाहता। यहां तक मेरी बात समझ आई? यहां तक मेरी बात समझ आई? अब उसके रीजन होंगे, फलाना ढिमकाना, डिटेल में रीजन होंगे, बट हम एक छोटी सी लाइन यहाँ पढ़ेंगे, एक छोटी सी लाइन मैं आपको यहाँ पर समझाऊंगा। देखिए, Archimedes' Principle ये कहता है कि the water has risen because weight has displaced some water. ठीक है, यहां से मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। आपने जब बकेट ली तो आपने जो मग था आपका, जिसको आप नीचे की तरफ पुश कर रहे थे, यहाँ पानी है, जिसको आप नीचे की तरफ पुश कर रहे थे, जिसको आप नीचे की तरफ पुश कर रहे थे, तो इसने कुछ पानी डिस्प्लेस किया। नहीं समझ में आया भाई? लेट अस अज्यूम कि ऐसे अज्यूम कर लीजिए, बहुत ही सिंपल एक फोटो मैं आपके लिए बना देता हूँ, तो उसी से समझ लीजिए। जैसे लेट अस अज्यूम जो बकेट है वो फुल ऑफ वाटर, फुल मतलब लेवल तक है। अब आपने कप लिया और कप को आप नीचे की तरफ पुश कर रहे हैं, तो ऑफ कोर्स कुछ पानी गिरेगा, नहीं समझ में आया? ये जो पानी बाहर गिरेगा, देखिए मैंने अज्यूम कर लिया कि जो बकेट था वो फुल ऑफ वाटर था, ठीक है ना। ऑफ कोर्स अगर वो फुल ऑफ वाटर नहीं होता, अगर वो लेट अस अज्यूम ऐसा होता, इस लेवल पे होता, आप यहाँ से कप को अंदर की पुश करने की कोशिश करते तो उस केस में ऐसा होता कि इसकी जो हाइट है वो बढ़ जाती। मेरी बात समझ में आई? बट मैं एक ऐसा केस ले रहा हूँ जिसमें कि लेवल तक था और आप कप को नीचे पुश करने की कोशिश कर रहे थे और पानी डिस्प्लेस हो गया। जानी यहाँ तक मेरे साथ है। ये जो पानी डिस्प्लेस हो गया, अगर आप इस पानी का वेट लेंगे, नहीं समझ में आया, ये जो वेट है ये उस Buoyant Force के इक्वल है। ये मिस्टर Archimedes ने कहा। Archimedes को कैसे पता चला, अगर समझना चाहते हैं तो क्लास नाइन्थ में समझ लीजिए, क्लास इलेवेंथ में समझ लीजिए, ये टॉपिक डिटेल में बताया जाएगा। बताइए, बताइए, कोई आप बता दीजिए।
So, sir, I think I read a story where uh, he was going for a bath, so he filled his bathtub to the brim, and as soon as he stepped in, the water uh, fell out. So he got very surprised at this and began experimenting with different objects.
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी,
So then he figured out that uh, objects with a density higher than uh, water would sink to the bottom and the water would fall out.
बहुत बढ़िया,
And uh, the objects with a less density would just float on top and the water would remain there.
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो यूरेका, यूरेका की स्टोरी है। मिस्टर जानी आप कुछ बोलना चाहते हैं?
Right. No, just confirm.
बहुत बढ़िया
So that weight is equal to the force that pushing it up.
जी, एब्सोल्युटली। अब मैं आपको ये बता रहा हूँ कि बहुत बढ़िया स्टोरी है, मैडम ने यूरेका, यूरेका की स्टोरी सुनाई, मिस्टर आर्किडी-, Archimedes की स्टोरी सुनाई, बहुत बढ़िया स्टोरी। बट उसके पीछे what exactly did he realise, वो डिटेल में जानने के लिए आपको नाइन टेंथ में जाना पड़ेगा, नाइन टेंथ इलेवंथ में फिजिक्स पढ़नी पड़ेगी एंड यू विल अंडरस्टैंड कि हुआ क्या। और अभी मैं जो सिर्फ मतलब विदाउट एनी डिस्कशन मैं आपके साथ ये कह रहा हूँ कि जितना वेट डिस्प्लेस हुआ, देखिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि बकेट के यहाँ एज तक वाटर और जब आपने ये डाला तो पानी बाहर निकल गया। ये जो पानी का वेट है, जितना बाहर निकला, जितना इस पानी का वेट है उतनी फोर्स लग रही है। यहाँ तक मेरे साथ। अब देखिए मिस्टर Archimedes की वजह से इंटरेस्टिंग चीज़ें क्या आ जाती हैं।
Let us assume आपके पास एक ऑयल टैंकर है जिसमें 500,000 टन का वेट है। नहीं समझना है, इसको फ्लोट करवाना है तो मिस्टर जानी कितना पानी डिस्प्लेस करना पड़ेगा?
Same amount of
same amount. नहीं समझ आया। तो आप अगर एक शिप बिल्ड कर सकते हैं मिस जानी जो 500,000 टन पानी डिस्प्लेस कर दे, तो आप इस शिप को तैरा सकते हैं। नहीं समझ में आया? या मतलब इससे ज़्यादा 600,000, 700,000, 1 मिलियन टन ऑफ वाटर वो अगर डिस्प्लेस कर सकता है तो उतनी फोर्स उस पर लगेगी, उसके इक्विवेलेंट फोर्स उस पर लग जाएगी, उतने न्यूटन उस पर फोर्स लग जाएगी। नहीं समझ में आया? भाई ये तो केजी में होगा ना, ये तो आप केजी में कन्वर्ट कर सकते हो टन को, और फिर इसको जी से मल्टीप्लाई करके, मतलब वेट आप इसका इतना वेट, मतलब इतना जितना इस पानी का, इसके इक्विवेलेंट पानी का वेट या इससे ज्यादा आप अगर वो शिप जो है वो डिस्प्लेस कर सकती है तो वो तैर सकती है। नहीं समझ में आया? तो मिस जानी जो है उनको साइंस पसंद नहीं थी, बट करते करते कैसा भी एक बार उनके दिमाग में आया कि यार मुझे साइंस पसंद नहीं है, मैं बट डिज़ाइनिंग तो कर सकती हूँ। तो मिस जानी ने डिज़ाइनिंग शुरू कर दी और मिस जानी ने कुछ ऐसी एक शिप बना दी। मतलब साइड से देखा जाए तो जो शिप है वो ऐसे नज़र आती है, मतलब उसका क्रॉस सेक्शन ऐसा नज़र आता है, यहाँ तक पानी है, यहाँ तक पानी है। और मिस जानी ने ऐसा इसको बनाया कि यहाँ नीचे से इसको ये हॉलो बना दिया, तो शिप ऊपर से तो ऐसे नज़र आती है बट नीचे इन्होंने ऐसे हॉलो बना दिया। तो अब उतना ही पानी ये डिस्प्लेस करती है, ज़्यादा पानी डिस्प्लेस करेगी। जब ज़्यादा डिस्प्लेस करेगी तो यहाँ नीचे से लगेगी Buoyant Force और ऊपर से होगा शिप का वेट। तो Buoyant Force जो है वो more than weight of the ship होगी, तो शिप जो है वो तैरती रहेगी। नहीं सॉरी,
Then if the less than and sink.
Basically मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि मिस्टर Archimedes ने आपको एक लाइन में ये बोल दिया कि जितनी फोर्स उस पर लगेगी that would be equal to the weight of the fluid which is displaced. नहीं मैडम, आप देखिए मैं ऐसे आपको समझाता हूँ तो बहुत जल्दी समझ आ जाएगा। आपने दो तरह की शिप्स बनाई है, एक शिप आपने ऐसे बनाई है और एक शिप आपने ऐसे बनाई है, ये बनाई है। इनमें से कौन सी फ्लोट करेगी, ए या बी? ये ए है, ये बी है।
ए क्यों फ्लोट करेगी? क्योंकि ए जो पानी डिस्प्लेस करेगी वो ज्यादा करेगी। नहीं समझ में आ रहा? इसकी शेप ही आपने ऐसे बनाई, या let us assume आपने कुछ ऐसी शेप बना दी, ये पानी है, आपने कुछ ऐसी शेप बना दी। अब ये इतना पानी डिस्प्लेस करेगी, जितना वो पानी डिस्प्लेस करेगी उतना उस पर Buoyant Force लगेगी। मैं इस चीज़ को और भी सिंपल करने की कोशिश करता हूँ, ट्राई टू अंडरस्टैंड, अगर आप समझ पाते हैं। Let us assume ये आपने की ली मिसानी, ये की यहाँ से आपने ली और ये आपने पानी में डाल दी, ठीक है, तो गिर जाएगी, वो डूब जाएगी। बट अब आपने क्या किया, बिल्कुल ध्यान से सुनिए मिस जानी, ये जो भी मेटल था उसको आपने मेल्ट कर दिया, समझ आ गया, और उसका आपने एक मेटल बॉक्स बना लिया, नहीं समझ में आया, एक छोटा सा मेटल बॉक्स बना लिया, ठीक है, जो कि सील्ड है, मतलब उसके अंदर मतलब छेद नहीं है कोई ऐसा, मतलब आपने बना लिया। अब इस मेटल बॉक्स को जब इस पे आप डालेंगे, of course it will float, because अब ये पानी जो है वो ज़्यादा डिस्प्लेस करना शुरू कर देगा। नहीं समझ में आ रहा, बात पकड़ में आ रही है नहीं आ रही? आपने की ली मैडम, की की आपने शीट बना दी और शीट से आपने क्यूबॉइडल बॉक्स बना दिया। अब वो जो क्यूबॉइडल बॉक्स जब आप पानी में डालेंगे, वो जो पानी डिस्प्लेस करेगा वो ज़्यादा करेगा, क्योंकि वो पानी ज़्यादा डिस्प्लेस करेगा, इस वजह से उस पर जो Buoyant Force लगेगी वो ज़्यादा लगेगी। जी, in a way what you are saying is कि water is pushing it more, क्योंकि water is pushing it more. अब आपने जुगाड़ से उसका वॉल्यूम इंक्रीज कर दिया, जिससे वो अब ज़्यादा पानी डिस्प्लेस कर सकता है, और जितना वो पानी ज़्यादा डिस्प्लेस कर सकता है उतना the water of displace water would be more, और जितना डिस्प्लेस्ड वाटर ज़्यादा है उतनी Buoyant Force है। Because Archimedes ने आपको ये बोला, in very simple terms, Archimedes ने आपको ये बोला कि वेट हैज डिस्प्लेस्ड वाटर, और जितना वाटर डिस्प्लेस होगा उतनी उसकी Buoyant Force होगी। नहीं समझ में आ रहा यहां तक मेरे साथ है?
इसकी डिटेल आप करना चाहते हैं तो आगे आप नाइन्थ और इलेवेंथ में ये कराई जाती है, तो उसमें आपको समझाया जाता है कि कैसे काम करेंगे। अब अगर आप समझ रहे हैं, जो डेंसिटी है आयरन की, जो आपकी की है, उसकी डेंसिटी तो सेम ही है, वो जो मेटल है वो तो सेम ही है, बट अब आपने जो बॉक्स बनाया उसका बेसिकली उसकी जो एवरेज डेंसिटी है वो आपने कम कर दी बिकॉज उसका वॉल्यूम ज़्यादा कर दिया। समझ पाए तो ठीक है, नहीं समझ आए गोली मारी है। तो इन शॉर्ट, मतलब इन वेरी, uh, सिंपल टर्म्स, ये इस टॉपिक का मीनिंग है। नहीं समझ में मिस्टर जैन कोई डाउट है?